और इसे केते हैं यार धेटता की सीमा पार कर जाना जोन आ चुका है हेल्थ की ऐसी तैसी हो चुकी है ठिलने ही वाला हूँ मैं पेटी बनने ही वाली है मेरी उसके बाद भी मैं क्या कर रहा हूँ भाईया सनाइपिंग करने में लगा हूँ तो भाई लो कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैग बैग दी वेलकम और स्वागत आपका एक भी राण नूग गलत सीन से बारे पड़े पड़े पपजी तो मुबाईल के वीडियो में और यार इस मैच में आपको देखने को मिलेगा की अन्याय क्या होता है ठीक है मेरे साथ ज यह मेरा आखरी गेम था अमेजिंग पार्क का और यहां बंदे भी आया है और यहां पर उतरते ही मुझे उजी और सोडगन मिलती है लेकिन हम है धीट तो यार उसी से रसकिया और जैसे तैसे करके दो बंदों को नौक कर दिया एक की पेटी भी बना दी लेकिन उपर अभी और भी बंदे बाकी है और यहां पर अलग-अलग टीम के बंदे आए हैं तो यार किल चोरी करने का भी मिलने वाला है मुझे अब ये यूएंपी बहुत सस्ती गन है यार हर किसी को पता है लेकिन आगे जो सप्रेय होगा न वो गलती से महंगा हो जाएगा और यहां पर जो भी चीज हुई है वो सारी की सारी तुक्के और गलती से हुई है पहली बात यार मुझे लगा यूएंपी 45 है इसमें लोहा साइट लगा होगा लेकिन न जाने क्यूं इसमें 4X ठुकावा होता है मैं 4X खोलता हूँ मैं बोलता हूँ यार ये तो गड़ब सस्ती गंसे दो बंदे पेल गया और क्या बढ़िया बात हो सकती है अब देखो उस अमेजिंग पार्क से मैं आता हूँ पोचंकी में पोचंकी आता हूँ सारे घरवाजय बंद पड़े हैं कोई है निभाई गरों पे तो मैं यही सस्ती गारी पड़ी होती है इसे उठाता ह और सीधा निकाल लेता हूँ दूसरे अमेजिंग पार्क के लिए और यार मानो याना बानो बंदे एक ही जगा पे मिला करते हैं वह हैं अमेजिंग पार्क में दबा के बंदे मिलते हैं और यहां पर मैं जान बूच के नौकवा हाँ ऐसा निए कि मैं नूबडो की तरह कवर सूट के फाइरिंग करता रहा देर तक नहीं यार जान बूच के नौकवा क्यूंकि देखो यार मैं चाहता था जो बाकी के बंदे हैं मैं उन्हें 10 HP पे पेलूं और यह था मेरा अभी की बहाने बाद में बनाएंगे और यार गलती गलती में मैं 10 HP पे दूरूं बंदों को पेल जाता हूं मुझे लगनी रहा था लेकिन देखो ये लोग क्या कर रहे थे मेरे टीममेट पे फाइरिंग दे रहे थे यहां से इन्हों ने देखा अरे भाईया ये सीडियो में पड़ा हूं तो यहां से 10 HP पे जैसे तैसे करके जुगाड बिटा के दोनों बंदों को पेल दिया और सारी सुकार्ड जो भी बचे कुछे बंदे थे वो ठील चुके हैं और आगे मेरे ख्याल से एक बहुत बैठा हुआ है अब देखो दो अमेजिंग पार्क खाली हो चु अंसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्सबैट जिसकी मादद से आप कई सारे गेम्स क्रिकेट फुडबोल बोली बास्केटबॉल गुली डंड़ा और भी कई सारे गेम्स पे आप बैट बुट लगा सकते हो और अपनी प्रेडिक्शन स्केल्स के में होगी बिल्कुल टोप में और मिनी गेम्स भी है तो यार आप वो खिलके भी देख सकते हो क्या सीन है तो यार इसके लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी अब एक गाड़ी भगते वे गई उनका पीछा करने की कोशिश जरूर करेंगे हम और नहीं भी किया तो यार अमेजिंग पार्क चल देंगे अब देखो सबसे खतरनाग चीज ये है कियार मैं बग्गी चला रहा हूँ अब देखो अगर आप एक टैम के लिए मेरे हाथ में साप रोख दूगे न वोलोगे भईया ये नहीं काटता मैं विश्वास कर दूँगा मैं साप का भरोसा कर दूँगा लेकिन बग्गी पे ज जूर से लालस लगी होती है तो हाँ भगाते वे लाना होता है और जैसे तैसे आके बच जाते हम यहाँ पे और अमेजिंग पार्क में बंदे तो होते ही हैं और साथ में इन्होंने फलेर भी मगा रखी है और यहाँ पे मेरे सस्ते सपरे से दो बंदे नोक हो जाते हैं ठीक है फलेर मागा रखी है इधर उधर नजाने कहां कहां पे कुद रहे हैं यह लोग तो मैं बोलता हूँ ठीक यार दो बंदे नोक हो गए मुझे पता है सिर्फ बंगी है लेकिन रस्तो करना पड़ेगा नहीं तो किल कैसे बढ़ेगी केटी कैसे बढ़ेगी तो बंगी से ही चल पड़ते हम और ये बंदा अमेजिन पार्क के हूटे हुए ओपन में क्या गरने भग रहा था मेरे समझ के बिल्कुल पार्यार मेरे से नहीं हो पाएगा ये चीन और जहां तक मुझे लगता है यार भाई फ्लैंक मार रहे थे या तो साप बनने जा रहे थे जो भी ओ फिलाल फ्लैंक का पता नहीं साप का पता नहीं पेटी जरूर बन गई यार गर्मी यहां पे मेरी कोई गलती निये सारा दोस मैं गर्मी को देना चाहूंगा अरे या गर्मी ओर रखिये पंखा डंग से काम नहीं कर रहा है पसीना पसीना ओर रखाता सक्रीन में पॉडर पूडर दबा के पहला है लेकिन यार कुछ भी नहीं खड़ पा रहा है तो हाँ यहां नौक होने के लिए मैंने बहाना गर्मी पे डाल दिया लेकिन देखो आप हील हूल हो चुका हूँ यहां पे 10 HP क्लच नहीं करेंगे क्योंकि यार पेटी बनेगी अगली बार सीधा तो हील कर लिया है और बंदे पेलने जा रहे हैं और मेरे ख्याल से सांप से खतरनाक आजकल बोट हो चुके हैं मतलब बोट इंतेजार करते हैं कि भाई कब दूसर कोड की लडाई होगी कहीं कोने में खुपचे में बैठे पड़े होते देखते अच्छा लडाई बिढ़गी चलो मैं भी टाइम पास करने निकल जाता हूँ यहां पे बंदों से फाइट चलिए पीछे से बोट गोलिया पेल ला है लेकिन अच्छो हुआ सब को पेल दिया था क्योंकि अगर नहीं पेला होता और बोट पे ध्यान देता तो यह लोग मेरे को पेल देते हैं खेर जो भी हो तुम्हारा भाई तीन अमेजिंग पार्क में रस करता है और तीनों अमेजिंग पार्क खाली कर देता हूँ हाँ पेटी बंते बंते बचिये दो बार लेकिन सही यार बच गए तो और क्या चाहिए जिन्दगी में तो उसके बाद मैं ऐसी बंदे ढूड़ने निकलता हूँ और बंदे काफी ज़्यादा अलाइव होते हैं तो इससे सिर्फ एक ही बात मेरे दिमाग में आती है कि भाई चाहे कुछ भी हो जाए कूशिस करनी है तीस से ज़्यादा किलो तीस तो होनी चीए कम से कम और यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ भाईया तीस किल कर लू बंदों को पकड़ के पेलू बंदे क्या कर रहे भग रहे मेरे से दूर दूर यहाँ पर आया एक बंदे का गाड़ी देखा था मैंने जब तक यहां रुका सनाईपर टावर में भाई भग चुके थे गाड़ी पर डैमेज दिया डैमेज क्या दिया है और गोली बरवात की लेकिन कुछ नहीं होता है और गोली बरवात करने से खेर उसके बाद वो बंदा तो हमें अद्दू भी नहीं मिलता वो बंदा कहा गया होता है मेरे ख्याल से उसको खुद को नहीं पता होगा खेर जोबियों यहां से मैं ब्रिज बुरिज पे आता हूँ क्योंकि क्या पता एक्सियोन चल लाओ देखो अमेजिंग पार्क और ब्रिज यहां पे हमेशा कुछ न कुछ गलत सीनोरे होते हैं ये बात पहले मैं रोजोग की आड़ी के लिए कहता था लेकिन यार अब घरों पे बंदे दिखते ही नहीं है ये सीजन बहुत अजीब जा रहा है मैं सही बता रहा हूँ कुछ तो गड़गड हुए यार पपजी ने कुछ तो ऐसा बदला है कि बंदे ही नहीं मिलते आजकल बस आखरी जोन में मिलते हैं क्योंकि कहीं होता नहीं चुपने को जगा खेर जो भी हो ब्रिज पे आता हूँ और गोलिया चल्ली होती है और ये मैंने जिंदगी में पहला ऐसा बंदा देखा जो नौक होने के बाद भी पूरी चौड में गाडियों के उपर खड़ा है अब यहां पर देखनी की बात यह है कि यार जून भी आ रहा है हम पर अब देखो जो ना चुका है हेल्थ की ऐसी तैसी हो रखिये मुझे क्या करना चीए हील मैं क्या करता हूँ देखो आप और इसे केते हैं यार ढेटता की सीमा पार कर जाना जो ना चुका है हेल्थ की ऐसी तैसी हो चुकी है ठिलने ही वाला हूँ मैं पेटी बनने ही वाली है मेरी उसके बाद भी मैं क्या कर रहा हूँ भाया सनाइपिंग करने में लगा हूँ और अच्छा हुआ आकरी सोट लग लाइक बिलना मत बूलना बिल्कुल ठोका पीटी गर गे नीला टैप कर दो बिल्कुल और उसी के बाद मैं इधर पे आता हूँ और यहां पे आके पता चलता है कि यार यहां पे और भी यह बंदे आना बाकी हैं अब देखो पीछे क्या होता है एक गारी होती है पट्रोल भी जाती है अब इस गाड़ी में बैटके तीन बंदाय होते हैं एक एक बंदो को हमने मार दिया लेकिन यार एक बंदे की किल चोरी हो जाती है और चोर यहीं कहीं पे लेटा पड़ा हुआ है बिल्कुल लेट के सकारेल वगएरा चला रहा है तो मैं बस ढूंडने की कोशिस कर रहा हूँ देख रहा हूँ कि यार मुंडी दिख जाए और गलती से एट सोट पिल दूँ अब देखो जाहिर सी बात है और बंदा ओपन में है तो कहीं न कहीं साप बनावाओगा क्योंकि आजकल ज़्यादा तर यही सीन होता है और देखो यहाँ पे जब मैं गेम खिल ला था मुझे कद्दू भी नहीं पता होता कि सीन कैसला होता है मुझे लग रहा होता है कि यार उस बस के पीछे अभी भी कोई बैठा हुआ है लेकिन असल में जो बगल में साप बना है वो पेटी बना चुका है बस वाले की तो बस यहाँ पे मेरा टीमेड बोलता है यारे भाया सब ठिल गए एक साप भी बाकी है तो मैं साप को ढूणने के लिए घर पे साप बनता हूँ और हमसे गलती से एट सोड तो लगते नहीं है ना मुझे दिखा यार लाल लाल हेल्वेट पड़ा हुआ है वहाँ पे रख के पेला लेकिन ना जाने कहां पे गुली लगी खैर जो भी हो दो सोड पड़ जाते उस बंदे को भाई उटके भगने की कोशिस करी रहे होते हैं कि यार गुली लग जाती है दूसरी भी और इसे के साथ सब कुछ खाली हो चुका है ब्रिज खाली हो चुका है और ब्रिज के बगल में ये जो घर के नाम पे पपजी ने हवा महल दे रखा है ये भी खाली हो चुका है लेकिन यार भूक मीटी नहीं या भी बी किलकी 30 किल करना है तो यार रसी करना पड़ेगा बाकी जग़ों पे तो देखो ये बड़ा सा घर होता है और इस घर पे यार केंपिंग करना बैठे रेना बहुत ही खतरना होता है अब देखो या तो मैं नसे में हूँ या तो आपको समोक का साइन दिखराता है सक्रीन में नजाने क्या गेम एयार मैं गाड़ी चला रहा हूँ अचानक से समोक का साइना गया कब ठीक होगा ये गेम और हमारे ये भाईया सीडियों में सकोब खुलके बैटे थे भाई ने बोल लखाता कि भाई तुम उपर आओ आने ही नहीं दूँगा रस्ते में सीडियों में ही पेटी गिरा दूँगा लेकिन देखो तुम्हारे भाई पे ग्रोजा होती है तो मैं हलका सा मुँ दिखाता सकोब खुलता हूँ और भाई की खुद की पेटी कब बन जाती यार पता ही नहीं चलता उस बंदे को खैर जो भी हो इधर साइड से भी कोई गूलिया चला रहा था और ये कंटेनर यहां पे भी कंटेनर पड़े हैं कंटेनरों के पीछे ठीपी पी ले रहा है तो करना क्या यार मैं नेट करने की खुशिस करता हूँ अब मेरे नेट से बंदा नोक नहीं होता उसको नोक कोई उपर से मिनी 14 से कर देता है लेकिन यार मेरा सस्ता नेट उसकी पेटी बनाने के लिए काफी होता है और अच्छा हुआ बंदा नोक था क्यूंकि नोक नहीं होता तो तो यार कुछ भी नहीं होता नेट से मेरे और उपर पे टका टक गोलिया चली होती है कोई मिनी 14 पटका रहा है कोई M4 को एक एक गोली करके चला रहा है नजाने क्या ही सीनुर होते हैं मैं बोलता हूँ ठीक यार इन लोग को लड़ने दो धैड़ पैड जो भी लूट पड़ी है उठाओ फुल बूश्ट करो और गाड़ी लेके जाना पड़ेगा यासे क्यूंकि लगभग हमेशा की तरह जोन साथ नहीं देगा इस मैच में भी मुझे नहीं पता क्यूं लेकिन मेरे और जोन के आजकल बहुत गल्ध सिन चलते हर बार मैं यहां रूणा कर रहा होता हूं जोन से गल्ध सिन कभी नेड से गल्ध सिन चलने कभी बया हेलमेश से गलत सिन यार क्या ही भूलु आप तो आधा उसके बाद मैं यहां पर आता हूं जून में अब देखो लेफट साइड जून के बाहर है मुझे जून के अंदर जाना चाहिए लेकिन देखो हम कहां पर जाते हैं अब देखो ये बात सच है कि किलकी लालच इनसान को अंदर बना देती है लेकिन देखो यहां पर किलकी लालच नहीं कहेंगे इसे इसे ड्ऴीटता कहेंगे जून के बाहर गया दो किल्ले के आया और यहां तीस किलके बहुत करीब हा चुका हूँ मैं और लोГ गलत सीन अब बंदे साब बने पड़े हैं मैंने डेमेज दिया है बहुतों को लेकिन सीन क्या है तुम्हारे भाई की गोली बिल्कुल खाली हो चुकी है मैंने भाईया कम से कम धाई सो गोली उठाए थी नजाने कब खाली हो गई भाई पता तक नी चला यही बात यार देखो ग्रोजा की यही खासियत है उजी की तरह तेज गोली निकलती है और कब खाली हो जाती है पता भी नहीं चलेगा आपको और यार डाई सो गोली से कुछ नहीं खड़ पाता खास कर तब जब आप मेरी तरह बहुत गोलिया बरबाद करते हूँ तो यहां पर मैं अब बेसर्मों की तरह अपने टीमेट से सारी गोली ले लेता हूँ और दुबारा जारूं सापो से पंगेले ने और यहां पर क्या चीज़ चला है यार आप समझ गए होगे यहां पर चला है भाई साप का चकर मोच से टकर और गोली भी खतम हुई पड़ी है तो यहां पर मैं डीट की तरह अभी अंधा परिपायर दे रहा हूँ उसके बाद गोलीयों की तरफ देखता हूँ भाई काली हो चुकी है लगभग तो देखो सीन क्या है गोलीया खतम हो चुके तुमारे भाई की भाई के समोग भी दो ही बाकी है और जोन के नाम पे हम पे कद्दू भी कुछ नहीं बना है और उपर से गाड़ी भी फट के राको चुकी है और आगे साप बने हैं बंदे अब यहां पे हमारे भाई को ऐसा लगता है कि राइट में बंदा है गोली गोली हम चलाते हैं कद्दू कोई नहीं ठिलता कुछ भी नहीं करता और समोग भी बन रखे हैं मैं चाहता हूँ पूरी जोड से चाहता हूँ कि वहाँ पे अंदा प्रिफायर दूँ लेकिन क्या ही करे यार ये 40 गोली जो बच्ची वे मेरे पे गिनी चुनी गोलियां वो बहुत जल्द कतम हो जाएंगी प्रिफायर में और इससे ज़्यादा गोली बरबाद यार करा ना गया मेरे से दिल पे दर दो रहा था गोली मैं नहीं चाता था निहता ठिलू मैं तो मैं बोलता हूँ कोई बाती मेरे टीमेट ने राइट में देखा है बंदो को तो हम कहां से जाएंगे लेफ्ट से और देखू कहां होते हैं ये हमारे साप लोग तो आओ जरा हम यहाँ पे सीन को थोड़ा सा समझते हैं मैं उतरा गेम में उतरा स्टार्टिंग के तीन अमेजिंग पार्क पे रसकिया जितने भी फले डिरॉप थे फले डिरॉप पे रसकिया ब्रिच पे गया ब्रिच पे बंदे पेले उसके बाद और भी साप पेले घर पे सकोब खुल के बंदे बैठा है थे उन्हें भी पेला ठीक है यहाँ पे आया भकते भकते जोन के बाहर गया जून के बाहर जाके दो बंदे पिल के आया उसके बाद जून के अंदर आया दो सापो को पिला ठीके पब जी ने देखा अच्छा ये बंदा पूरी जान लगा के खिलना इसके 30 किलो चुके है भाई ये बंदा इतनी जान लगा रहा है कि जोन के पहर जाके बंदे पिल ला है हना और वहाँ पे PUBG ने देखा दूसरी तरफ दो बंदे लेटे पड़े हैं बिल्कुल ना गोली चला रहे ना कुछ तो PUBG ने सोचा यार क्यों ना इन सापो पे जोन डाल दिया जाए हना दिक्कत क्या है यार मतलब इतनी कठी नाई या तो हुई चुकी है इस बंदे के साथ जोन भी नहीं देते इसे किलो ते हैं कास में चाता 31 31 32 किल हूं तो ये दो को भी बिल पाता लेकिन आज की वीडियो में इतना ही भैलो ग्यार बहुत-बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए चिकन नहीं हो पाया देखो पहले मैंने बोला था कि जोन पर दोस नहीं दूंगा लेकिन यार एक ब भाई ने बोला कि यार राइट पे समोक है राइट में बंदें तो मुझे लगा ठीके लेफ्ट से जाएंगे और ये दोनों के दोनों बंदें लेफ्ट में लेटे पड़े होते हैं टाइम तक नहीं मिला मुझे कुछ करने का और आज के बहानों में इतना ही भाई लो ग्य और सचती सनाइपिंग भी तो कल मिलते हैं लोग यार जाते जाते एक एक स्वेट चेकाउट करदा मद भूलना उसकी लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिल्कुल टोप में तो कल मिलते हैं यार बाई बाई झाल झाल झाल